जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम अगेन। और मैं बार बार सलाम इस वजह से कहता हूँ ताकि आप एक्टिव रहें और आपको लगे कि दोबारा से स्टार्ट किया और नई चीज़ स्टार्ट की। अभी जो इस लेक्चर में मैं आपको बताने वाला हूँ that is about Git, GitHub and Git tools. क्या होते हैं, क्यों होते हैं, किस वजह से होते हैं, हर एक चीज़ उसके अंदर आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो जब भी हम git का नाम लेते हैं तो हमारे पास जो माइंड में चीज़ आती है वो आती है जनाब GitHub। ऐसे ही है जब भी आप git टूल्स का नाम लेते हैं तो यहाँ पे ये स्क्रीन आपके सामने नजर आ रही होगी। स्क्रीन के अंदर आप देख सकते हैं कि मैंने गूगल ओपन किया हुआ है। लेट मी सी अगर इसकी स्क्रीन का साइज बिल्कुल ठीक है, यस इट्स फाइन। अब इसके अंदर अगर आप गौर करें, गूगल पे जाने के बाद अगर आप यहाँ पे GitHub टाइप करें तो आपके पास एक GitHub प्लेटफॉर्म आ जाता है जिसके बारे में मैंने अभी आपसे बात की। तो सबसे पहला मेरा जो सजेशन होती है सभी को, अगर आप स्टूडेंट है तो GitHub स्टूडेंट developer पैक के ऊपर जरूर अप्लाई करें। और इस पैक के अंदर आपको काफ़ी कुछ ऐसा मिलता है, तकरीबन कोई पचास हज़ार डॉलर से ज़्यादा के जो रिसोर्सेज हैं वो फ्री में मिलते हैं। कौन कौन से रिसोर्सेज, ये सारे यहाँ पे एनलिस्ट किए हुए हैं। स्टूडेंट्स के लिए ये हैं, टीचर्स के लिए आपको कुछ डिफरेंट चीज़ें मिलती हैं जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं। ख़ासतौर पे देयर आर मेनी थिंग्स जो टीचर्स को मिलती हैं, GitHub, GitHub Copilot, GitHub swag, teacher bag. मुझे uh, काफ़ी ज़्यादा जो हैं वो इनके कार्ड्स भी आए थे, स्टिकर भी आए थे जो लैपटॉप्स के पीछे लगाते हैं। तो वो स्टिकर जो होते हैं बड़े बंदे को ना एक एक्टिवेट करके रखते हैं कि यार मैंने कुछ किया है। So this is about the GitHub student developer pack. और अगर आप चेक करें स्टूडेंट्स के लिए ऑक्टर्नशिप के नाम से इन्होंने एक नया प्रोग्राम स्टार्ट किया है, आप इसके ऊपर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं and then you can apply for this. और आप इसका प्रॉपर वे में एज अ पार्टनर भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। दिस इज वेरी न्यू। और बिकम अ कैंपस एक्सपर्ट, आप अपनी यूनिवर्सिटी से अप्लाई करें और आप एक कैंपस एक्सपर्ट बन जाते हैं। कैंपस एक्सपर्ट का क्या फ़ायदा है, वो आपको टी शर्ट्स वगैरह और आपको काफ़ी चीज़ें भेजते हैं जो आप बेसिकली उनके साथ मिलके काम कर सकते हैं। खैर मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताता, सिर्फ आपको एक चीज़ दिखानी है। ये जनाब कैंपस एक्सपर्ट है, ठीक है। और बिलीव मी पाकिस्तान में से बहुत कम लोग हैं, और मैं हमेशा कहता हूँ कि यार पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को इस चीज़ के लिए अप्लाई करना चाहिए। तो पाकिस्तान में कम है, इंडिया के अंदर कुछ ज़्यादा है। तो पाकिस्तान हमारा यहाँ पे है, यहाँ पे तीन चार ही हैं हमारे पास ambassador. So if you are from Pakistan तो प्लीज़ इस पे ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है। ओके, कैंपस एक्सपर्ट, तो आप ट्रेनिंग वगैरह ऑर्गेनाइज करवाते हैं। सबसे पहला काम है आपने GitHub का अपना अकाउंट बनाना है, साइन इन करना है और उस अकाउंट के अंदर आपने सारी चीज़ों को फेच करना है। तो मैं यहाँ पे GitHub लिखता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे साइन इन करूंगा, तो मैं यहाँ पे अपने अकाउंट से साइन इन हो जाऊंगा। उसके बाद आपने अगला काम जो करना है, अपने पीसी के अंदर git को इंस्टॉल करना है। git डाउनलोड पे क्लिक करें, ये मैंने कोर्स के स्टार्ट में भी करवाया था, अगर नहीं आपने किया तो आप git पे जाएं और डाउनलोड्स पे जाएं और यहाँ पे आपका जो विंडोज़ है कुछ भी है उसके तरीके से आप इसको डाउनलोड करें। और मेरे पास चौंतीस नॉट नॉट चौंतीस, मेरे पास चौंसठ बिट जो है, चौंतीस नवी बिट कर दी थी। तो स्टैंड अलोन इंस्टॉलर मैं 64 bit Git for Windows setup को डाउनलोड करता हूँ। डाउनलोड करने के बाद ये यहाँ पे आ जाता है, क्रोम ब्राउजर ने थोड़ी सी चेंजेस की हैं, करने के बाद मैं इसे इंस्टॉल कर लूंगा। सो पहला स्टेप है आपने git को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ, आप भी इसको इंस्टॉल कर लीजिए अगर आपने नहीं किया हुआ तो। किस किस के पास ये पहले से इंस्टॉल शुदा है? मैं इंस्टॉल शुदा बोलूंगा यहाँ पे। git किस किस के पास है? मेरे पास पहले वर्जन था इसका कोई 4.1 समथिंग, लेकिन मैं दोबारा से आप लोगों के लिए इंस्टॉल कर रहा हूं ताकि आपको पता चले। ठीक हो गया, ये मैंने इंस्टॉल कर लिया। अब मैं लॉन्च git bash भी कर सकता हूं इसके साथ, तो मैं इसको लॉन्च भी करता हूँ, रीड मी नोट्स को नहीं पढ़ता, तो मेरे पास ना कुछ इस तरीके से git आ जाएगी, ठीक है। ये मेरे पास इस तरीके से कोई कलरफुल किस्म का ना git bash का वर्जन आ जाएगा। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करने की कोशिश करता हूँ, तो ये मेरे पास git bash का वर्जन आ गया, ठीक है। अब ये क्या है, क्यों है, कौन कौन सी चीजें इसके अंदर होती हैं, we will see that in a minute. उसके पहले GitHub में आप सभी साइन इन कर लें। मैं अपनी स्क्रीन को यहाँ पे स्टॉप करके साइन इन करूंगा। रीजन ये है कि I know my colleagues from Pakistan, tick tick की बेस पे भी ना पासवर्ड अक्सर औकात पता लगा लेते हैं। I am just kidding, सिर्फ सिक्योरिटी की बेस पे मैं लगा हुआ हूँ, so I need to do that. तो मैंने साइन इन कर लिया इसे, आप भी कर लें। मैं इसको स्क्रीन को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। अच्छा जी, स्क्रीन बिल्कुल साफ चल रही है, मेरी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके इंटरनेट की वजह से कोई प्रॉब्लम है then you have to do it by yourself. मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। तो ये जो मेरी प्रोफाइल है, अम्मार तुफैल के नाम से है। मैं अपनी प्रोफाइल के ऊपर चले जाता हूँ, ये मेरी प्रोफाइल है। तो मैंने यहाँ पे ये चीज कर ली है इंस्टॉल git को। अब क्या करना है, मैं आपको अगली चीज बताता हूँ। मैंने बनाना है एक फोल्डर। मैं अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक git का फोल्डर बनाता हूँ, नया फोल्डर मैं बनाता हूँ डॉक्यूमेंट्स के अंदर जाके। आप डी ड्राइव के अंदर भी जा सकते हैं, इट्स अप टू यू। मुझे जरा डॉक्यूमेंट के फोल्डर से ज्यादा आसानी हो जाएगी। मैं यहाँ पे बनाता हूँ git course, git course मैंने लिख लिया डॉक्यूमेंट के अंदर, ठीक है। अब यहां से पीडब्ल्यूडी मैंने लिखा git bash के अंदर, तो उसने मुझे बता दिया कि आप कहां पे हो इस वक्त। तो मैं यहां से सीडी लिखूंगा चेंज डायरेक्टरी डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स में चला गया। And now when I press L S तो मेरे पास ये सारे फोल्डर आ गए। मैंने कहां पे जाना है, git कोर्सेज में। तो मैं C D git space, uh, git tab दबाऊंगा तो git कोर्सेज में मैं चला गया, ठीक है। समझ आ गई बात की, यहां तक क्लियर हो गया आपको। आपने git bash में जाके डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो फोल्डर आपने बनाया वहां पे चले जाना है। मैंने ये वाला फोल्डर बनाया git कोर्स का, और इसको मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूं, मैं और जूम इन करता हूं ताकि आपको बहुत अच्छे से नजर आ जाए, क्योंकि काफी लोगों की प्रॉब्लम आ रही है कि जो उनको नजर नहीं आ रहा। तो मैंने सिंपली पीडब्ल्यूडी का मतलब होता है अपनी जो करंट आपकी डायरेक्टरी है, working directory, present working directory या करंट वर्किंग डायरेक्टरी। सीडी का मतलब होता है चेंज डायरेक्टरी, स्पेस उसके फोल्डर का नाम, और मैं यहाँ पे आ गया। ये बेसिक लिनक्स की कमांड है। तो मैंने git कोर्स यहाँ पे, अ, जो है वो स्टार्ट कर लिया। अब जब मैं यहाँ पे गूगल पे ओपन करता हूँ git cheat sheet, sorry git cheat sheet, ये मैं ओपन करता हूं और मैं इस चीट शीट पे आ जाता हूं, या ये वाली, या आपके पास ये भी चीट शीट है, मतलब ये वो जो बूटी जिसे बोलते हैं, तो ये मैंने चीट शीट ओपन कर ली, ठीक है। अब यहाँ पे सब कुछ लिखा है कि आपने किस तरीके से git की प्रोफाइल एंड बाकी चीजों को मेंटेन करना है, ठीक है। तो git का मतलब क्या होता है? Git का मतलब ये है वर्जन कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। ये एक वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। Git एक सॉफ्टवेयर है, GitHub एक क्लाउड है, क्लाउड है मतलब एक ऑनलाइन सॉफ्टवेयर का सिस्टम जिसे आप कहते हैं, जहां पे आपने चीजों को लिंक अप करना है। तो आप क्या करते हैं, जो लोकल आपकी मशीन है उसके ऊपर आपने git जब इंस्टॉल किया तो आप अपने कोड के वर्जन्स वहां पे चेंज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने कल कोई कोड किया, उसके अंदर आज मैंने चेंज की, तो मैं उसको कल वाले को सेपरेट सेव करूंगा, आज वाले को सेपरेट, अगले दिन वाले सेपरेट। तो अगर मैंने वापस जाना होगा तो मैं अपने मैसेज को देख लूंगा कि जो मैंने कल किया था उस वक्त मैंने बोला था पहला कोड, दूसरे दिन दूसरा कोड, तीसरे दिन तीसरा code. At the end file वो सेम है, लेकिन हमारे पास क्या हो रहा है, वो सारे के सारे जो कोड्स हैं वो सेपरेट वर्जन्स के साथ सेव हो रहे हैं। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड नहीं होता, वर्ड के अंदर वर्ड वर्जनिंग फॉर थीसिस, अगर आप गौर करें तो काफी लोग क्या करते हैं, वर्ड की फाइल को ना कुछ ऐसे सेव करते हैं, पहला final thesis, first thesis, second thesis, तो मल्टीपल वर्ड की फाइल को इस तरीके से सेव करते हैं, ठीक है। वर्जन 1, वर्जन 2, वर्जन 15, 16, 17, 18, 19, 20। तो हम क्या कर रहे हैं, ये छह के छह वर्जन्स को एक ही फाइल के अंदर सेव कर रहे हैं। वो कोई भी डॉक्यूमेंट हो सकता है, यूजुअली वो कोडिंग की फाइल होती है। तो मैं यहां पे क्या करता हूं, यहां पे मैं git इनिट जब करता हूं तो इसने एक इनिशियलाइज कर दी git रेपोजिटरी। रेपोजिटरी क्या होती है? इस फोल्डर को यहां पे अगर आप चेक करें, इस फोल्डर के अंदर इसने खाली फोल्डर बनाया और ये इसके अंदर इस फोल्डर की पूरी हिस्ट्री सेव कर दी कि क्या है अभी इस वक्त, इससे आगे क्या होगा, उससे आगे क्या होगा। सो यहाँ पे ये जो हमारी पूरी रेपोजिटरी सेव हुई है, दिस इज द इंफॉर्मेशन जो करंट फोल्डर की स्टेट है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसी फोल्डर के अंदर एक नई फाइल बनाता हूँ। तो मैं यहाँ पे टच, टच से फाइल बनती है बाय द वे, होपफुली यहाँ पे बन जाएगी, वरना फिर पैड़ी लगेगी। फाइल डॉट टी एक्स टी हम बनाते हैं and yes the file has been created. मैं दोबारा से उस फोल्डर के अंदर जाता हूँ, देखें जी ये फाइल बन गई, ये वाली फाइल, फाइल डॉट टी एक्स टी, ये फाइल बन गई। अब हम देखते हैं git स्टेटस। इसने बताया है कि जनाब आपकी git स्टेटस ये है कि आपके पास ब्रांच जो है मेन, यानी कि मेन फोल्डर के अंदर पहली ब्रांच है, इसके बारे में बाद में बात करते हैं, उसके अंदर जो अभी तक commit नहीं किया, commit का मतलब होता है जो चीज हमने फेच नहीं की हिस्ट्री के अंदर, वो है अनट्रैक्ड फाइल जिसका नाम है फाइल डॉट टी एक्स टी। अगर आप इसको इंक्लूड करके commit करना चाहते हैं तो you have to use git add. अब मैं यहां पे लिखता हूं git add file dot T X T, ये मैंने लिखा। ये फाइल का अब दोबारा से git स्टेटस देखते हैं, स्टेटस चेक करें। अब वो कह रहा है कि फाइल जो है वो ऐड हो गई है बट इट डिडंट, क्या नहीं किया अभी तक, ये अभी तक commit नहीं किया। समझ आई बात की? ऐड हो गई है, अभी commit नहीं किया इसे। तो वो कह रहा है use remove cached file to unstage. अगर अनस्टेज करना है तो इसे इस तरीके से आप कर सकते हैं। हमने क्या किया है, इस फाइल को स्टेज कर दिया, यानी कि ऐड कर दिया। अब अगर आपको नहीं पता ये कमांड कहां से आ रही है तो ये सारी चीट शीट के अंदर लिखी हुई है। git इनिट मैंने किया, git क्लोन भी आप कर सकते हैं, git स्टेटस भी है, git ऐड भी है, git रीसेट भी है, git डिफरेंस भी है, git difference minus minus stage भी है, git commit माइनस एम और उसके साथ मैसेज। मैं ये वाली कमांड को कॉपी करता हूँ, git commit minus m, for example मैं यहाँ पे कहता हूँ git commit minus m, string के अंदर पहली फाइल स्ट्रिंग बंद, unable to auto detect email. अब जैसे ही मैंने ये इस चीज को ऐड किया है तो वो कहता है कि यार ये तो ठीक है कि आपने ये फाइल ऐड की है, लेकिन अगर एक फोल्डर में मल्टीपल लोग फाइल्स ऐड कर रहे हैं तो कैसे पता चलेगा आप कौन है? वो कब बताना है और कैसे बताना है, बिल्कुल स्टार्ट में इस तरीके से आपने बताना है कि मैं, मेरा नाम ये है और ये मेरा ईमेल है, ठीक है। सो मैं यही काम करता हूं, मैं यहां से इसको करता हूं कॉपी, या आप कॉपी ना भी करें खुद से भी लिख सकते हैं बाय द वे, लेकिन मैं यहाँ पे इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट नहीं हो रहा, कोई मसला है तो मैं यहाँ पे इसको वैसे लिख लेता हूँ, git config, git config dash dash global user dot name, और इसके अंदर मैं अपना नाम लिख देता हूँ अम्मार तुफैल, ठीक है। ये मैंने लिखा, मैंने एंटर किया। अब क्या हुआ, let me see, git config minus minus global user dot name, let me see क्या मसला है, first name and last name करना था, sorry for that. Let's see अगर ये काम करता है, command not found, git config, hmm, होता तो नहीं है ऐसे। Let's see, git config dash dash global username, well, yes now it's working. मैंने भी यही लिखा था पहले, क्या गलती थी? Git config dash dash global user dot name, चलो खैर अब चल पड़ा है। सो, एक तो ये हो गया यूजर नॉट डॉट नेम ये वाला हो गया। अब मैं यूजर डॉट ईमेल लिखता हूँ यहाँ पे, एग्जाम्पल ईमेल, तो मैं यहाँ पे अपना ईमेल देता हूँ, कोई भी ईमेल मैं दे देता हूँ, और ये ईमेल वही होना चाहिए जो ऑनलाइन आपका, अ, GitHub के ऊपर ईमेल है। सो बाय द वे मेरा जो GitHub के ऊपर ईमेल है मैं वो यहाँ पे अभी नहीं लगा रहा, लेकिन आपने वही लगाना है। मैं यहाँ पे अपना जो दूसरा ईमेल है वो यूज कर रहा हूँ, codanics डॉट कॉम वाला। तो ये मैंने ईमेल और अपना, अ, जो नेम है वो ऐड कर दी। अब मैं git स्टेटस चेक करता हूँ, तो ये मेरे पास कह रहा है कि ये न्यू फाइल है टू बी कमिटेड। मैं आप करता हूँ git commit माइनस एम, ये वो मैसेज है जो आप जब लिखते हैं ना तो ये आपको याद दिलवाता है क्या किया है, पहली फाइल अपलोडेड। तो ये आपकी फाइल जो अपलोडेड हो गई है। मैं इसको git स्टेटस चेक करता हूँ, ये चेक करें जी, नथिंग टू commit. अब ये हुआ क्या है, ये सारे प्रोसीजर में क्या हुआ है, जो पहले स्टेटस थी ना इस फोल्डर का, वो अपडेट होके इस फाइल को उन्होंने अपने घर में शामिल कर लिया कि तू भी साडा ही जी है, means you are also one of the, uh, the main part of our family. So जितनी भी फाइल्स आप ऐड करते जाएँगे, कोई चेंज करेंगे, वो यहाँ पे मसला करेगी, फिर, फिर आपने उसको ऐड करना है। मैं इसको ओपन करता हूँ, ओपन करके नोटपैड के साथ इसके अंदर कुछ लिखता हूँ, my name is Ammar and I am teaching on Codanics YouTube Channel. अब देखिएगा मैं इसको कंट्रोल एस करके सेव करता हूं। अब हम जाते हैं दोबारा यहाँ पे और चेक करते हैं git स्टेटस। चेक करें, उसने कहा है कि अब मॉडिफाई हो गई है। अब हमने क्या करना है, हम git ऐड करके इस फाइल को पहले ऐड करेंगे। Git ऐड, फाइल का नाम क्या है, file dot T X T, add किया। मैं दोबारा से git स्टेटस चेक करता हूं। अब देखें उसने कहा है कि ये ऐड हो गई है but you need to commit. तो मैं दोबारा से git commit माइनस एम, मैं यहां पे लिखता हूं पहली लाइन लिखी है, ठीक है, छोटा सा मैसेज दे दिया, एंटर किया। लो जनाब, अब क्या हुआ है, जो हमने सेकंड चेंज डाली है ना, वो सारी की सारी लाइन के हिसाब से वो ऐड हो गई है। तो इसको मैं git स्टेटस करता हूं। अब देखें कोई चीज नहीं है commit करने के लिए। Commit का मतलब है चीजों को हिस्ट्री के अंदर ऐड करते जाना। ऐड का मतलब है उस फाइल को प्रॉपर बताना कि इसमें क्या चेंजेस हुई हैं, एंड इस तरीके से बाकी चीजें चलती हैं। अब अगर आप देखें तो there are many things, git different, अगर diff of what is change but not stage, उन दोनों में फर्क अगर आपने देखना हो। And then you can do a lot of other things, git clone, git init, git checkout, git branch, git merge, git log, git आप इसको पब्लिश भी कर सकते हैं, push भी कर सकते हैं, pull भी कर सकते हैं, there are many things. ये वो तरीकाकार है जो आपको मुश्किल में डाल देगा, बिलीव मी, ठीक है। लेकिन अब आपको मैं आसान तरीका बताने लगा हूं कि आप अपने फोल्डर को GitHub पे कैसे फेच करते हैं। मैं इसको बंद करता हूं, तो उसे क्या होना कहते थे सारा कुछ सिखाएगा नहीं। वीएस कोड पे जाएं, जाने के बाद आपने ये जो फोल्डर बनाया था ना, इससे ये दोनों फाइल्स मैं रिमूव कर रहा हूं, कोई हिस्ट्री नहीं हम सेव कर रहे। जैसे आप इस, इन दोनों फाइल्स को रिमूव करेंगे ना, ये git वाला फोल्डर जो है ये भी उड़ जाएगा। अभी नहीं उड़ रहा, देयर आर सम प्रॉब्लम्स, मैं इसको बाद में उड़ाता हूँ। मैं यहाँ पे एक नया फोल्डर बनाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कोर्स 2023, 2023 का कोर्स है। इस फोल्डर को यहाँ पे मैंने ओपन किया। अब मैं वीएस कोड के ऊपर जाके ओपन फोल्डर करता हूँ और कोर्स 2023 का फोल्डर ओपन कर लेता हूँ, सिलेक्ट फोल्डर, ठीक है। बाकी जो पुरानी चीजें थी वो सेपरेट हो गई। सो इस तरीके से मेरे पास वो खाली फोल्डर ओपन हो गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे न्यू फाइल को बनाता हूँ, पाइथन की फाइल बनाता हूँ। से फॉर एग्जाम्पल इसको मैं बोलता हूँ ऐप डॉट पाई, इसका नाम ऐप डॉट पाई रखना था, एंड कंट्रोल एस करके ऐप डॉट पाई करके इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। सो ये मैंने यहाँ पे इसको सेव कर लिया, ये एक फाइल है। अब हम चाहते हैं ये फाइल यहाँ पे रेपोजिटरी के अंदर आ जाए, मतलब यहाँ पे, ठीक है। एक तरीकाकार ये है कि आप ऑनलाइन कोई रेपोजिटरी बनाएं। फॉर एग्जांपल मैंने ये बनाई है word cloud app by Amar, ठीक है। मैं यहाँ पे कोड पे जाता हूँ, इसको करता हूँ कॉपी, कॉपी कर लिया। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आने के बाद मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ क्लोन git रेपोजिटरी, ये लिखा आ रहा है ना, ये चेक करें, क्लोन git रेपोजिटरी, ये वाला, इस पे मैं क्लिक करता हूँ क्लोन फ्रॉम GitHub। जैसे मैं इस पे क्लिक करूंगा ना, वो मुझे कहेगा एक एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लो जिसका नाम है GitHub। मैं कहता हूँ अलाउ करो जी। वो कहता है इसको ऑथेंटिकेशन दे दो, मैं ऑथेंटिकेशन दे देता हूँ, बड़ी गौर से देखिएगा। और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ always allow VS Code to open links of this type in associated app, ठीक है, नहीं भी करना इट्स अप टू यू, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। अब उसने बोला है कि इस एक्सटेंशन के लिए एक यूआरएल ओपन होना है, मैं इसको कहता हूँ ओपन कर लो, ठीक है, आई बिलीव यू। जैसे मैंने ये कहा ना, जितनी मेरी ऑनलाइन रेपोजिटरीज हैं वो सारी की सारी GitHub के अंदर आने लग गई हैं, इसके अंदर VS Code के अंदर। मैं पहली पे क्लिक करता हूँ वर्ड क्लाउड ऐप पे और इसके लिए स्पेसिफिक फोल्डर चूज करता हूँ, और मैं फोल्डर चूज कर रहा हूँ कोर्स 2023 वाला। इसके अंदर मैंने ऐड कर दी अपनी रेपोजिटरी। अब आप चेक करें, जैसे वो मैंने रेपोजिटरी ऐड की है, आप इसको न्यू विंडो के अंदर ओपन कर सकते हैं। मैं पिछली को बंद कर रहा हूँ, ये न्यू विंडो के अंदर वो पूरी की पूरी ऐप ओपन हो गई है जो हमने ऑनलाइन बनाई हुई है। समझ रहे हैं बात को जी? समझ आ रही बात की? तो मैं यहाँ से बाकी अपनी एक्सटेंशन जरा बंद कर लूँ, ये बड़ा तंग करती हैं मुझे, मैंने अक्सर औकात इन्हें बंद ही रखता हूँ, बस ऐवें शौकी हुई हैं आजकल। खैर, तो ये हमारे पास सिर्फ नेक्स्ट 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 करके सारा कुछ हो गया। मैंने कुछ ऐसा वैसा खास नहीं किया जो आपको ना समझ आए। अब आप चेक करें, यहाँ पे रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी की भी फाइल है, रीडमी की भी फाइल है, ऐप डॉट पाई की भी। और हमारी अगर ऑनलाइन देखें तो ऑनलाइन हमारे पास कुछ इस तरीके से ये पूरे के पूरी फाइल नजर आ रही है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ये यहाँ पे चेंज करूंगा अपने VS Code में, जो यहाँ पे फिर ऑनलाइन नजर आएगी। मैं VS Code में जाता हूँ, word cloud app by Ammar, इसके बाद मैं लिखता हूँ कैसा फिर मजा आया GitHub का कि नहीं, कोडिंग की जरूरत ही नहीं है। अच्छा भाई ब्लैक साल वाले, कोडिंग की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। मैंने ये लिखा, मैं कंट्रोल एस करता हूं। जैसे मैंने कंट्रोल एस किया, आप एक चीज गौर की है, यहां पे ये सोर्स कंट्रोल के अंदर एक चेंज आ गई है।
ये वही चेंज है जो git ऐड के बाद आ रही थी, सही है। मैं इस पर क्लिक करता हूं, अब चेक करें, मैंने क्लिक किया ना, वो मुझे पूछ रहा है commit करना है, मैं कहूंगा हाँ करना है, लेकिन वो साथ में पूछेगा मैसेज भी लिखो, तो मैं यहाँ पे मैसेज लिखता हूँ first change in VS Code, ये मैंने लिखा। अब मैं commit करूंगा। Commit करने के बाद वो बोलता है there are no stage changes, would you like to stage all your changes and commit directly? मैं कहूंगा ऑलवेज, बार बार ना पूछ, दिमाग ना खा, कर लिया। अब मैं कहूंगा सिंक चेंज। जैसे मैंने सिंक चेंज पे क्लिक किया, उसने बोला this action will pull and push commits from and to origin main. मैं कहता हूं ओके, डोंट शो अगेन, बार बार सर ना खा, पर नाराज ना हो जाए, इसकी बाकी खैर है। अब यहां पे आ गया जी sign in with your browser. मैं यहां पे क्लिक करता हूं, authentication succeeded, you may now close the tab and rerun the application. Let's see. जनाब ये मैंने उसको किया साइन इन, उसने बोला कि ऑलवेज ये करना है, मैंने कहना यस, मैं इसको बस एग्री एग्री करता जा रहा हूं। अब देखिएगा यहां पे कोई चेंज नहीं हुई यार, क्यों नहीं हुई चेंज, कोई बता सकता है आप में से? सो तो नहीं गए सारे, या कोई बहुत पीछे रह गए हो, जाग रहे हो? क्यों नहीं चेंज हुई यहाँ पे अभी तक? ये आपने बताना है तो मैंने आगे चलना है। ना ना ना, यस, एक ही बंदे ने सही बताया, टाइसन ब्लेड उनका नाम लिखा हुआ है, बट रिफ्रेश करना है। लें जनाब, जो मर्जी चेंज करो वहां पे डायरेक्टली फेच होगा GitHub पे, so you don't need to do it again and again. अब इसी तरीके से आप अपनी एप्स भी अपलोड कर सकते हो and you can do a lot of things as well, ठीक है। So this is how it works. यहां तक समझ आ गई? ये तो तरीका मैंने आपको बताया जो आप ऑनलाइन रेपोजिटरी से वापस फेच करते हैं। अब अगला तरीका ये है कि अगर आप VS Code को ओपन करें और यहां से VS Code का फोल्डर कोई भी ओपन करके, फॉर एग्जांपल मैं यहां पे फोल्डर ओपन करता हूं, कोई नया फोल्डर बनाते हैं, सही है, और उसको अपलोड करके देखते हैं कि ये अपलोड भी हो सकता है या सिर्फ डाउनलोड एंड फेच होता है। मैं कोर्स 2023 को डिलीट करने की कोशिश करता हूं, अगर हो गया, बिल्कुल हो गया। अब मैं यहाँ पे एक नया फोल्डर बनाता हूं जिसका नाम है git from PC। मैं इसको फोल्डर को बनाता हूं, मैं VS Code पे जाऊंगा। VS Code पे जाने के बाद now I will go and open that folder.
जो अभी मैंने बनाया है, जिसका नाम है git from PC, select किया। अब देखिएगा मैं यहाँ पे कोई फाइल बनाता हूँ, मैं यहाँ पे फाइल बनाता हूँ, एक रीडमी फाइल बना देते हैं, read me dot M D, markdown की रीडमी बनाते हैं हम। ये मैंने एंटर किया, न्यू फाइल फ्रॉम पीसी, ये मैंने इसको नाम दे दिया, ठीक है। ये हमने नई फाइल बनाई, उसको नाम दे दिया। अब ये फाइल है इस फोल्डर के अंदर और ये कुछ है। अगर आप दोबारा से ये सोर्स कंट्रोल वाले बटन पे जाएं जिसका शॉर्टकट है control shift and G, click करने के बाद आप इनिशियलाइज रेपोजिटरी यहीं से कर सकते हैं। वो जो git इनिट किया था ना, वो यहाँ पे होगा। मैं इनिशियलाइज रेपोजिटरी पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद वो कहते हैं commit करना है, मैंने क्या करना है फ्रॉम पीसी, और इसको मैं वन कह देता हूँ। commit किया, पब्लिश करनी है ये ब्रांच, वो बोल रहा है, मैं कहता हूँ चल यार करते हैं पब्लिश। कहता है git फ्रॉम पीसी कहाँ पे करनी है, मैंने कहा अम्मार तुफैल वाले पे जो पहले हमने एक्टिवेट किया। वो कहता है प्राइवेट करनी है कि पब्लिक करनी है। प्राइवेट का मतलब सिर्फ आपको नजर आए, पब्लिक का मतलब सबको नजर आए। मैं पब्लिक पे क्लिक कर देता हूं। अब देखिएगा ये सब कुछ ऑनलाइन होने वाला है एंड इट्स डन। यहां पे आप क्लिक करें, ये आपकी GitHub की प्रोफाइल ऑनलाइन हो गई है। Boom, good to go. So within few clicks आपकी रेपोजिटरी पब्लिक हो गई है। आप चाहें तो इसको प्राइवेट के तौर पे भी पब्लिश कर सकते थे, but it's up to you. अब यहां से अगर स्ट्रीमलिट पे जाके पब्लिश करें तो इजी नहीं है, सेकंड्स के अंदर सारा काम हो जाएगा। And this is how you can utilize the power of VS Code without knowing any kind of coding knowledge. और एक गलती जो सब करते हैं, जब भी कोई फाइल में चेंज करें, ये बात अपने ध्यान में रखिएगा, change and do not forget to write commit message. Commit message लिखना ना भूलें। और यहाँ पे जब आप कंट्रोल एस करेंगे ना, तब ही चेंज यहाँ पे आएगी। और जब आपने commit करना है ना, सादा commit करेंगे तो वो commit मैसेज पूछेगा, आप पहले से लिख दें। अब देखें मैंने कोई commit मैसेज नहीं लिखा, मैं सिर्फ इसको commit करता हूं, इसने घूम ही जाना है। क्यों? वो कहता है यहाँ पे मैसेज दो। मैं अब यहाँ पे मैसेज लिखूंगा, ये इस जगह पे, इस पे मैं लिखता हूं सॉरी टू फॉरगेट। मैं इसको कंट्रोल एस करता हूं, यहाँ पे एक्सेप्ट commit करता हूं, सॉरी कंट्रोल एस नहीं था, सिंक चेंज कर दूंगा। So message is very important, otherwise लोग भूल जाते हैं मैसेज लिखना, कहते हैं यार हमारा तो GitHub चल ही नहीं रहा। And this is how you can upload the GitHub profile. समझ आ गई बात की? यहाँ पे जाके अगर आपने इस रेपोजिटरी को डिलीट करना है, सिंपली डिलीट दिस रेपोजिटरी पे क्लिक करें and I want to delete this repository पे क्लिक करें, और फिर आप कहें कि आई रीड एंड अंडरस्टैंड।
और यहाँ पे वो कहेगा कि जी ये वाली चीज़ आप लिख दें, तो हम यहाँ से अक्सर औकात कॉपी करके भी लिख देते हैं, क्योंकि रेपोजिटरी डिलीट करने से काफ़ी ज़्यादा नॉलेज जो है वो जाता है ना, तो इस वजह से ये बार बार कह रहा है। And this is how can you can remove. मैंने ये ऑनलाइन रिमूव कर दिया, but you have still that live repository in your PC, so आप इसको प्राइवेटली भी कर सकते हैं fetch. This is how you can utilize the power of Git, Git tools, GitHub, and then deploy your app. तो it's very easy if you know the power of to use this. और होपफुली आज आपको चीज़ों की समझ आई होगी। आज हमने स्टार्ट किया प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग से। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग में बहुत कुछ देखा, इतना कुछ देखा कि आपके होश दंग रह गए होंगे। आपने फिर देखने के बाद उनको समझा, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग की, एक ऐप डेवलप की, ऐप डेवलप करके उसे डिप्लॉय किया, टूल्स देखे कैसे एरर्स को रिजॉल्व करना है, एंड एट द एंड आपने जो चीज़ देखी वो ये थी कि आप प्रॉपर वे में एक ऐप को बना के GitHub के थ्रू भी अपलोड कर सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं। And this is how it works very well. अब चलते हैं हम क्वेश्चन आंसर की तरफ। मैं लाइव स्ट्रीम को यहाँ पे